जो मेरा वीडियो है वो है मेरा कम्प्लेन है मीसो की थूँ तो आप लोग के साथ भी अगर ऐसा हुआ है तो प्लीज आप लोग भी कमेंट में बताना मेरे साथ तो बहुत बहुत बढ़ा वाला धोका हुआ है मीसो की तरब से जो कि मैं आज आप लोग से सेयर करने वाली मुझे रिसीव क्या हुआ है वह मैं आज आप लोग उसे को दिखाने वाली हूँ जो इन्फुएंसर है वो मिसो को लेकर बहुत अड और बहुत यह हो रहा है कि मिसो यह है मैं में में गलत नहीं बोल रही हूँ मैंने पहले ऑडर किया है तो अच्छे चीज मुझे रिसीव हुआ है कि आप उसे यूज भी नहीं कर सकते हैं तो मैं आज आप लोग किसे सेयर करने वाली हूं और मैं इमेज़ेस डालूंगी कि मैं मंगाई क्या थी और मुझे रिसीव क्या हुआ आप लोग भी देखोगे तो बहुत जादा शौक लगेगा रिटर्न के लिए तो अभी डाली हूँ पता ने वो रिटर्न लेने आते हैं कि नहीं आते हैं मैं फॉर्स टाइम कोई प्रोड़क्ट रिटर्न कर रही हूँ तो मुझे नॉलिज नहीं है कि वो आएंगे कि नहीं आएंगे ये देखे मेरा जो प्रोड़क्ट था वो मेरा रूपीज था 474 का ये 474 500 कम तो नहीं होते हैं और देखो मैंने यहां पर मंगाया था कूर्ती और स्ट्रेट पैंट और यहां सारे डीटेल्स वागे रहा हैं मैं संभाल के रखी हूँ क्योंकि इसे रिटर्न करना है पता नहीं लेने आते हैं कि नहीं और यह उनका जो पैकेजिंग है वो है और देखे इसके अंदर पर क्या निकला है ये देखे मुझे क्या रिसीव हुआ है लुक एट देस आधा कटा हुआ कपड़ा जो कि किसी जैकेट का है वो भी आधा है एक वन साइडेड है और एक साइड का दिया भी नहीं क्योंकि अगर आप कोई अलग चीज भी देते हो तो आप पूरा दोगे तो लोग उसे यूज भी कर सकते और ये क्या ये तो कपड़ा का कतरन जिसे वेस्ट पार्ट वोलते हैं जो कि मुझे यहां पर दिया गया है और मैंने 500 के लगबग स्वापिंग किया थो और ये मिसो के तरफ से यहां पर मुझे रिसीव हुआ है ये रिसीव हुआ है मुझे लुक अट इस ये वो भी आधा कटा छटा जो कि मैं 500 रुपीज का जो आप ओडर कर रहे हो वही आपको भेजना चाहिए था ये बहुत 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 गंदा लगा मिसो अब मुझे तो डर लग रहा है आगे भी स्वापिन करने में कि पता क्या नहीं होगा तो क्या सब्सक्राइब करती हूं मैं पहले पे नहीं करती हूं एमेजॉन मैं पहले पे करती हूं मीसों पे मैं नहीं की थी और पता नहीं यह वह लेने आता है कि मेरा मनी रिटर्न होता है कि नहीं वह पता भी नहीं आए अभी तो देखे क्या होता है तो मैं जो भी मेरा इस वीडियो देखने है अगर वह पहले रिटर्न कर चुके तो मुझे क्या तक तक ब्रपर को फ़िश मिलते हैं कि मनाली मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं पतानी पर मैं बहुत ज्यादा सोची ही नहीं थी मैं 2016-17 से ओनलाइन स्वापिंग कर नहीं तो कभी भी ऐसा नहीं बाता, फॉस्ट टाइम ऐसा हुआ है, वो भी बहुत गंता वाला, पॉसे मैं बहुत जादा खेयर रहूंगी, अगर आप लोग के साथ ऐसा हुआ है, तो आप लोग ने क्या एक्सल लिया है, वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ, क्योंकि ऐसे त बहुत बहुत माइंड खराब हो चुगा, मेरा दिमाग सुन हो गया था, इसे देख कर कि, हे भगवान मैंने ओर्डर क्या किया और मुझे रिसीव क्या हो, ऐसे नहीं करना चाहिए, कोई भी ओनलाइन, जब आप बिजिनस कर रहो तो अपने अपने कस्टमर के साथ तो बिल कुल भी नहीं करना चाहिए,